हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब लोग। तो आज की वीडियो में हम इंग्लिश का मॉक टेस्ट सॉल्व करने वाले हैं। तो चाहे आप एयरफोर्स ग्रुप एक्स या वाई की तैयारी कर रहे हैं या फिर आप NAVY की तैयारी कर रहे हैं तो भी आप इसको कर सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगा ये आपके लिए। तो जो भी आपकी अभी तैयारी चल रही है लॉकडाउन की वजह से, मुझे पता है कि काफ़ी लोगों की तैयारी स्लो हो गई होगी, तो इसके थ्रू एक बार रिवाइज हो जाएगा आपका कि आप कहाँ तक पहुँचे हैं, क्या क्या कमियाँ आ रही हैं अभी आप में। तो आप इसको एक टेस्ट की तरह लें और चेक करने की कोशिश करें कि आपका स्कोर क्या आ रहा है। पहले पॉज करना है वीडियो को सिंपली और एक बार आंसर अपना मन में आप सोच लें कि मेरी तरफ से आंसर क्या है। उसके बाद जब मैं सॉल्व कराऊँ तो एक बार उसे जरूर देखें, क्योंकि मैं इसमें बताने वाला हूँ कि क्या क्या इसमें डाउट्स हैं वो तो क्लियर करूँगा, साथ में क्वेश्चन में क्वेश्चन में जो जो डाउट रहेगा वो सब सॉल्व करूँगा। साथ में आपको बताने वाला हूँ जो टॉपिक है उसको क्लियर करने के लिए आप क्या क्या स्टेप्स ले सकते हैं, ताकि उस टॉपिक, वो जो टॉपिक है जिसमें आपको प्रॉब्लम आ रही है अभी, वो थोड़ा आपका ज़्यादा बढ़िया हो जाए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। I hope आप लोगों ने पहले सॉल्व कर लिया होगा इसको और आपका आंसर आ गया होगा। तो देखिए क्वेश्चन है आपका कॉमन एरर से, the British officer secretary send a word through the Diwan. एक बार हिंदी मीनिंग निकाल लेते हैं तो मेरे अकॉर्डिंग थोड़ा ईजी लगता है सॉल्व करना। तो देखिए ब्रिटिश ऑफिसर का सेक्रेटरी था, उसने send a word, a word मतलब message, send a message through the Diwan, दीवान के जरिए मैसेज सेंड किया। तो यहाँ पे हमारा सब्जेक्ट तो था वो ये हो गया ब्रिटिश ऑफिसर सेक्रेटरी सब्जेक्ट हो गया हमारा, और उसके बाद जो वर्ब आनी चाहिए थी वो होगी सेंड, सेंड हमारी वर्ब हो गई, ठीक है। अब ये देखिए जो वर्ब है हमारी सेंड, सिंगुलर सब्जेक्ट हम देख सकते हैं ब्रिटिश ऑफिसर का सेक्रेटरी, सेक्रेटरी की बात की जा रही है, सिंगुलर है, तो जो वर्ब यूज होनी चाहिए वो भी सिंगुलर होनी चाहिए थी। अब हमें रूल पता है हमारा कि जब प्रेजेंट इनडेफिनेट में हम चलते हैं सिंगुलर सब्जेक्ट के बाद, सिंगुलर सब्जेक्ट के बाद जो वर्ब यूज होती है तो सिंगुलर वर्ब भी होगी, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस ई एस आना जरूरी है, ठीक है। और अगर प्लूरल सब्जेक्ट होता, अगर हमारा प्लूरल सब्जेक्ट होता तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म सिंपल आती, उसके बाद एस ई एस हमारा नहीं आता। लेकिन यहाँ पे सिंगुलर सब्जेक्ट है इसलिए हमारा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस ई एस आना इंपॉर्टेंट है। तो सेंड के साथ सेंड को हमें हटाना पड़ेगा और उसकी जगह हम लिखेंगे सेंट्स, ठीक है। अगर हम प्रेजेंट डेफिनेट के रूल के अकॉर्डिंग चले इस क्वेश्चन में कि उसने अभी मैसेज जो है सेंड किया है, ठीक है। अगर आप सेंस लेके चलते हैं पास्ट में कि British officer secretary send a word through the Diwan, तो सेंड को हम एक और में कन्वर्ट कर सकते थे, सेंड को हम कन्वर्ट कर सकते थे सेंट में। बस इससे सेंस चेंज हो जाएगी सेंटेंस की। अब सेंटेंस की सेंस बनेगी कि सेक्रेटरी ने मैसेज दीवान के जरिए सेंड किया था, क्योंकि सेंट जो है वर्ब की सेकंड फॉर्म आ गई, आप पास्ट इंडेफिनेट में पहुंच गए। जो पास्ट में उसने मैसेज सेंड किया था ये मीनिंग आ गया। और सेंट्स अगर यूज करेंगे तो उसने मैसेज सेंड किया है। अब आप बोलेंगे सेंट और सेंट्स दो अलग अलग क्यों लगाए मैंने, तो देखिए हमें इसमें नहीं पता कि क्या कौन से टेंस की बात कर रहा है, करेक्ट टेंस नहीं पता। तो सेंड, तो सिंगुलर सेंड तो यूज नहीं होना चाहिए था, ये तो हमें पता चल गया। अब ये दो तरीके से हट सकता था, वो मैंने आपको बता दी दोनों तरीके। अगर यहाँ पे is M R होता, वॉज वर होता, तो हम एक ही टेंस को लेके चलते, या प्रेजेंट कंटिन्यूअस के बारे में बात करते या फिर किसी और टेंस के बारे में। अब यहाँ पर कोई भी जो हेल्पिंग वर्ब है वो यूज़ नहीं हुई थी, जो यहाँ पे मेन वर्ब थी उसी में चेंजेस आने थे। सेंड को हमने चेंज किया है, तो सेंड को भी हम दो तरीके से चेंज कर सकते थे, सेंट में और सेंड के साथ एस लगा के सिंगुलर सब्जेक्ट वाले रूल से। तो दोनों मैंने बता दिया आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका most appropriate meaning of the given idiom. इस ईडियम का मीनिंग बताना है living in a fool's paradise. तो देखिए living in fool's paradise, fool's paradise मतलब बेवकूफ़ी भरा हो सकता है ये, मतलब अपने ही मन में मैंने ख्याली दुनिया बना ली है उसी में जी रहा हूँ मैं। फूल्स पैराडाइज एक मूर्ख आदमी की रहने की जगह मान सकते हैं आप। मूर्ख आदमी कैसे जगह पे रहता है, अपने ही चीज़ों में खोया रहता है कि मैं जो कर रहा हूँ वही बढ़िया है, दूसरा कर रहा है वो सब बेकार है। तो एक ऐसे स्टेट में है जहाँ पे वो खुश है लेकिन कोई रीज़न नहीं है उस पर खुश रहने का। तो फोर्थ ऑप्शन देख सकते हैं, ऐसा करेक्ट होगा, to be in a happy state for foolish, unfounded और डिल्यूजन रीजंस। तो पहले आप इसको कुछ बना लीजिए। जब भी आप ईडियम फ्रेज या वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन याद करते हैं तो इसका हिंदी मीनिंग एक बार समझने की कोशिश कीजिए। जो सेंटेंस है एक तरीके से मुहावरे की तरह होते हैं, अगर आप एक बार इनका सिंपल मीनिंग समझ लेंगे हिंदी में क्या होगा तो आंसर की तरफ पहुंचने में थोड़ी आसानी होगी और याद करने में भी थोड़ा ईजी रहता है। तो देखिए living in a fool's paradise, fools क्या होता है मूर्ख, पैराडाइज क्या होता है एक जगह होती है, ठीक है, थोड़ी आलीशान जगह, तो मूर्खों की जगह। तो मूर्ख कैसी जिंदगी में जीते हैं, एक बेवकूफ़ी भरी जिंदगी, उन्होंने अपने दिमाग में एक इल्यूजनरी वर्ड बना रखा होता है, तो हैप्पी होते हैं बिना किसी रीजन के, फुलिश, अनफाउंडेड और डिल्यूजन रीजंस। तो फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। तो देखिए नेक्स्ट हमारा थर्ड नंबर क्वेश्चन हमारा वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन से। तो मैं मान के चल रहा हूँ कि आप लोग पहले खुद सॉल्व कर रहे हैं और आंसर फाइंड कर रहे हैं, उसके बाद सॉल्यूशन देख रहे हैं। तो देखिए the action of making something poorer in quality by the addition of another substance. तो किसी भी चीज़ की क्वालिटी को गिरा देना उसमें दूसरे सब्सटेंस को मिला के, जैसे दूध में पानी मिला के उसकी क्वालिटी को हम गिरा देते हैं, तो उस चीज़ को क्या कहते हैं, मिलावट करने को क्या कहेंगे, उसका वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन होगा आपका अडल्ट्रेशन। फोर्थ ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। अडल्ट्रेट जब हम करते हैं किसी चीज़ को तो हम मिलावट करके उसकी क्वालिटी को गिरा देते हैं। अब यहाँ पे देखिए, जैसे अगर आपको सिंपल कोई भी क्वेश्चन है और आपको उसका मीनिंग समझ में नहीं आ रहा तो एक बार कोशिश कीजिए आप जो उसके ऑप्शंस है अगर आप उसको एलिमिनेट कर पाते हैं तो काफ़ी ईजी रहता है, थोड़ा जल्दी हम आंसर की तरफ पहुंच जाते हैं। जब हमें बिल्कुल आंसर ना आए तो हम ये कर सकते हैं तरीका कि हम जो हमारे ऑप्शंस हैं उनको एलिमिनेट करने की कोशिश करें। जैसे एडमिनिस्टर था, इसका मीनिंग क्या होता है, किसी भी एक ऑफिस होता है तो उसमें एक एडमिनिस्टर होता है, आपको पता होगा, एक तरीके से संचालक उसका होता है एडमिनिस्टर। तो एडमिनिस्टर तो नहीं होना चाहिए था बिल्कुल भी मिलावट के केस में, तो ये तो चला गया ऑप्शन हमारा सिंपल, फर्स्ट ऑप्शन हमारा यहाँ से कट गया। नेक्स्ट ऑप्शन था अडलेशन। अडलेशन का मतलब होता है आपका किसी की रिस्पेक्ट करना, ठीक है, वर्शिप करना। अगर आपको इसका मीनिंग पता था तो आप इसको एलिमिनेट कर सकते थे। और अडेरेंस का मतलब आप सबको पता होगा, कंप्लाई, किसी के साथ रहना, अडेरेंस जुड़ा जुड़ के रहना, फॉलो करना किसी को, अडेरेंस उसका मीनिंग होता है। तो ये सब मीनिंग होते हैं, एक बार मीनिंग भी आप एक बार याद रखेंगे तो सही रहेगा। जितने ज़्यादा हमें सिनोनिम एंटोनिम याद होते हैं, ठीक है ना, वोकेबलरी जितनी स्ट्रांग होती है तो हमें बाकी चीज़ों में भी हमारी कहीं ना कहीं हेल्प करती है, चाहे वो हमारा पैसेज हो, चाहे वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन हो या फिर ईडियम फ्रेज हो। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है, आपको यहाँ पे one word is correctly spelled, तो आपको ऑप्शंस में से करेक्टली स्पेल्ड वर्ड बताना है क्या होगा। तो क्वेश्चन एक बार आपको अच्छे से पढ़ना चाहिए कि करेक्टली स्पेल्ड पूछा है या इनकरेक्टली। कभी कभी दिक्कत क्या होती है, हमें करेक्टली पूछा होता है, हम इनकरेक्टली ढूंढने लग जाते हैं। कभी कभी सिली मिस्टेक हो जाती है एग्जाम में, हमें थोड़ा होते नर्वस भी होते हैं इस कारण, कभी कभी सिनोनिम एंटोनिम चेक नहीं करते, हम एंटोनिम पूछा तो सिनोनिम भी ढूंढने लग जाते हैं। तो ये सब आपको ध्यान रखना चाहिए, आपको थोड़ा ईजी होके क्वेश्चन पढ़ना चाहिए, पहले देखना चाहिए कि पूछा क्या क्वेश्चन में, क्योंकि इंग्लिश के सेट में जो इंग्लिश का सेट होता है उसमें बीस मिनट मिलते हैं, तो सफिशिएंट टाइम होता है कि आप कंप्लीट करके दोबारा एक बार रिवाइज भी कर सकें पेपर को कि आपने क्या क्या गलतियाँ की हैं। तो देखिए करेक्टली स्पेल्ड वर्ड इंस्टेंस का पूछा है, इंस्टेंस की स्पेलिंग होती है I N S T A N C E, instance की सही स्पेलिंग होती है। तो थर्ड ऑप्शन में आपको दिख रही होगी, तो थर्ड ऑप्शन यहाँ से आंसर हो जाएगा आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका fill in the blank with appropriate word. तो यहाँ पे आपको एक अप्रोप्रिएट वर्ड लगाना है फिल इन द ब्लैंक में। तो क्वेश्चन देखिए क्या है, the chair too dash to bear her weight collapsed. तो अंत में चेयर का क्या हुआ, चेयर नष्ट हो गई, ठीक है, उसका वजन ना सह पाने के कारण चेयर नष्ट हो गई। तो चेयर कैसी होगी, ऑप्शन लगा के चेक करते हैं। टू फेंट, फेंट एक सेंस में होता है, फेक के सेंस में फेंट वर्ड यूज होता है, ठीक है, तो फेक सेंस तो आ नहीं रही है सेंस इस सेंटेंस में कहीं पर भी, तो यहाँ तो हम कैंसिल कर सकते हैं। रिसाइलिएंट, रिसाइलिएंट मतलब होता है फ्लेक्सिबल, जो चीज़ फ्लेक्सिबल हो। तो अगर चेयर फ्लेक्सिबल होती तो उसका वेट सह जाती और नष्ट नहीं होती, तो ये तो बिल्कुल अपोजिट वर्ड हो गया, तो रेजिलेंट तो यूज नहीं होना चाहिए था यहाँ पे। नेक्स्ट है रिजिड। रिजिड का मतलब तो आपको पता होगा स्ट्रॉन्ग, जो चीज़ होती है स्ट्रॉन्ग होती है। अगर चेयर स्ट्रॉन्ग होती तो उसका वेट तो सही लेती ना, तो थर्ड ऑप्शन तो यहाँ पे नहीं होगा। फ्रेगाइल मतलब आपको पता होगा वीक, ब्रिटल, जो चीज़ कमजोर होती है उसको कहते हैं हम फ्रेगाइल। इसको सिनोनिम बता दी मैंने, वीक और ब्रिटल इसके सिनोनिम होते हैं। तो चेयर टू फ्रेगाइल, चेयर इतनी नाजुक थी कि उसका वजन नहीं सह पाई और नष्ट हो गई, तो फ्रेगाइल वर्ड यूज होगा यहाँ पे। तो जो आपके वर्ड्स आते हैं क्वेश्चन किसके, फिल इन द ब्लैंक के, उसमें काफ़ी लोगों को दिक्कत होती है। तो फिल इन द ब्लैंक के लिए दो चीज़ें स्ट्रांग होनी चाहिए, पहली तो वोकेबलरी, क्योंकि कभी कभी सीधे वोकैब्स के वर्ड्स होते हैं, जैसे यही क्वेश्चन देखिए आप, इसमें सीधे सीधे वोकैब्स के वर्ड्स हैं, अगर इनके मीनिंग आपको पता है तो आप इजीली पहुंच सकते थे इसकी तरफ, ठीक है। अगर आपके सबको मीनिंग नहीं पता, आपको एक दो के मीनिंग पता थे, तब भी आप आंसर की तरफ पहुंच सकते थे इजीली इसमें। और क्या होता है सेकंड, आपका रीडिंग सेक्शन अच्छा होना चाहिए, आपको मीनिंग समझ में आना चाहिए सेंटेंस का। अगर आप इसका हिंदी मीनिंग कन्वर्ट कर पा रहे हैं, इस सेंटेंस का मीनिंग समझ पा रहे हैं क्या बताना चाह रहा है, तो भी आप इजीली पहुंच पाएंगे। तो आपको मैं सलाह दूंगा आप थोड़ी रीडिंग को अपनी सही करने की कोशिश कीजिए, डेली दस से पंद्रह मिनट निकालें रीडिंग को सही करने के लिए अपनी।
चलिए नेक्स्ट सेक्शन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कॉमन एरर बताना है आपको इस क्वेश्चन में क्या है। तो according to geologist Pacify Pacific Ocean is the largest and deepest of earth oceanic divisions. तो एक बार आप कोशिश करें खुद फाइंड करने की इसका सॉल्यूशन। तो देखिए मैं आपको बताता हूँ इसका क्या होगा आंसर। देखिए according to geology Pacific Ocean, तो यहाँ पे सीधे इट होना चाहिए पैसिफिक ओशियन लिखा हुआ है। पैसिफिक ओशियन क्या है? एक महासागर है। तो कोई भी चीज इस वर्ल्ड में जो भी यूनिक है उसके साथ आर्टिकल द यूज होता है, आपको पता होगा। तो पैसिफिक ओशियन एक ही है दुनिया में, ठीक है, तो द यूज होना चाहिए, द पैसिफिक ओशियन आना चाहिए था इस वर्ड, इस सेंटेंस में। तो according to geologist the Pacific Ocean is the largest and deepest of earth oceanic division, ठीक है। जो जियोलॉजिस्ट का कहना है, जियोलॉजिस्ट के अनुसार according to the Pacific Ocean is the largest, सबसे बड़ा और सबसे गहरा ओशियन डिवीजन है अर्थ का, ठीक है। तो फर्स्ट ऑप्शन में यहाँ पे एरर होगा, ए ऑप्शन आपका करेक्ट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सिनोनिम बताना है आपको। तो प्रिवेलेंट वर्ड है आपका। प्रिवेलेंट का मतलब क्या होता है? जो चीज सब जगह होती है उसे प्रिवेलेंट कहते हैं हम। कॉमन इसका सिनोनिम हो सकता है, कॉमन है जो हर जगह, ठीक है, ऐसी चीज जो हर जगह मिल जाती है, वाइड स्प्रेड कह सकते हैं, कॉमन कह सकते हैं। सिंपल मीनिंग बताऊं इसका अगर मैं आपको, तो प्रीवेलेंट का जो नेक्स्ट देखिए क्या होगा, सिनोनिम पूछा हमसे पहली बात। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी क्या होता है? जो चीज अनकॉमन होती है, जो चीज दूसरों से बहुत अलग है, जो बंदा, तो उसे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कहूंगा, ठीक है। ऑर्डिनरी कॉमन की तरह होता है लेकिन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बोला हुआ है, तो ये तो नहीं होगा। नेक्स्ट है पेकुलियर। पेकुलियर का मीनिंग होता है स्ट्रेंज, जो चीज दूसरों से अलग है, स्ट्रेंज, पेकुलियर, तो ये भी नहीं होगा। सब सर्विएंट, तो इस वर्ड को याद कर रखा है मैंने, जैसे सर्विएंट, मैं ये भी जब भी ये वर्ड आता है तो मेरे दिमाग में क्या आता है, सर्विएंट। तो सर्विएंट क्या होता है? सर्वेंट वर्ड याद आता है। सर्वेंट क्या है? नौकर। तो सब सर्विएंट जो दूसरों की बातों को बहुत ज़्यादा मानता है, ओबीडिएंटली किसी को फॉलो करता है, ओबे करना, किसी को फेथफुल रहना, ठीक है, ओबे करना, ये सब होता है सब सर्वेंट का मीनिंग। तो कॉमन से इसका दूर तक कोई नाता नहीं है, तो ये तो बिल्कुल नहीं होगा। फोर्थ ऑप्शन है कन्वेंशनल। कन्वेंशनल का सिनोनिम होता है ट्रेडिशनल, जो लंबे समय से चलता आ रहा है, कॉमन है लोगों के बीच में, ठीक है, कॉमन है जो। तो कन्वेंशनल और प्रीवेलेंट का बिल्कुल एक जैसा मीनिंग है, कॉमन, तो ये दोनों एक दूसरे के सिनोनिम होंगे कन्वेंशनल। तो मैं आपको एक वीडियो में बता चुका हूँ कैसे आपको सिनोनिम एंटोनिम याद करने हैं, उस वीडियो को आप देख सकते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको question number eight, the verb form of adjective noble. तो नोबल एक एडजेक्टिव है, इसका आपको वर्ब फॉर्म बतानी है। तो मैं आपको दो बातें बताता हूँ। पहला, जब भी आपको एडजेक्टिव निकालना के लिए दे रखा हो तो आपको क्या करना है, आपको सिंपल एक सेंटेंस बना लेना है। जैसे सेंटेंस मैंने बना दिया, ही इज डैश मैन, तो मैन है यहाँ पे एक नाउन, और नाउन से पहले एडजेक्टिव यूज होता है तो एकदम करेक्ट रहता है। तो जब भी कोई एडजेक्टिव दिया हो आपको वर्ड्स, यहाँ पे जैसे एडजेक्टिव वर्ड होता है, जैसे नोबल एक एडजेक्टिव है, अगर मैं नोबल को यहाँ पुट करूंगा एडजेक्टिव की जगह पे तो आएगा sentence he is noble man. तो ही इज नोबल मैन बोल रहा हूँ तो आपको कोई दिक्कत लग रही है सेंटेंस में? सेंटेंस एकदम सही बना हुआ है, ही इज नोबल मैन, तो बिल्कुल सही सेंटेंस की फॉर्मेशन हुई है। तो नोबल क्या है, एक एडजेक्टिव है, ऐसे आपको पता चल सकता है। जैसे अगर मैं नोबलनेस पुट कर दूं यहाँ पे, ही इज नोबलनेस मैन, तो आपको सुनने में थोड़ा अटपटा सा लग रहा होगा कि नोबलनेस मैन, ये तो कुछ सेंस नहीं बन रही, ही इज नोबलनेस मैन, तो ठीक है। तो यहाँ से आप एलिमिनेट कर सकते हैं, ये एडजेक्टिव तो नहीं है, ये मैं बता सकता हूँ आपको, ठीक है, इस सेंटेंस के फॉर्मेशन के थ्रू। तो ऐसे ही आप कोई भी सेंटेंस बना लीजिए, उसमें पुट करके देखिए, अगर वो पुट हो रहा है एडजेक्टिव की जगह तो वो एडजेक्टिव है बिल्कुल। और ऐसे ही अगर आपको नाउन फॉर्म निकालनी है, मान लीजिए आपको यहाँ पे क्वेश्चन दिया होता the noun form of adjective noble, यहाँ पे नाउन फॉर्म पूछी होती इसकी, ठीक है, तो क्या होता, पहले मैं बता दूं आपको, जो क्वेश्चन था the verb form adjective noble, ये गलत था, अभी मैंने चेक करा इसको, तो वर्ब फॉर्म यहाँ पे जो ऑप्शन है इसमें दी नहीं हुई है। इसकी नाउन फॉर्म अगर आपको बतानी हो तो आप क्या कर सकते हैं, आपको सिंपल पॉजेसिव एडजेक्टिव लेने हैं। जैसे मैंने हिजर ले लिया और उसके बाद प्लस कर दूंगा कोई वर्ड, जो वर्ड यहाँ फिट हो गया वही है नाउन फॉर्म। तो जैसे मैं बोलूँ his disnoble, his disnoble, कोई सेंस बन रहा है? कोई सेंस नहीं बन रहा। देखिए नोबल एडजेक्टिव है और डिसनोबल क्या है, डिस लगा हुआ है बस। डिस क्या एक नेगेटिव वर्ड है, तो डिसनोबल वो नोबल नहीं है, ये बताना चाह रहा है ये। तो एक नेगेटिव एडजेक्टिव है बस, और कुछ नहीं है। तो ये तो कैंसिल हो गया। ऐसे हिज नोबलनेस पुट कर रहा हूँ जब मैं, नोबलनेस, हिज नोबलनेस, तो ये देख रहे हैं सेंटेंस एक बन रहा है, सही फॉर्मेशन हो रही है, हिज नोबलनेस, आपको बोलने में सही लग रहा होगा, देख सकते हैं आप। तो हिज नोबलनेस क्या हुआ इसकी, ये नाउन फॉर्म हो गई। अगर इसकी वर्ब फॉर्म पूछी थी इस क्वेश्चन की, तो वर्ब फॉर्म इसकी थी नोबिलिटेट, नोबिलिटेट। किसी को नोबिलिटेट करना मतलब किसी को महान बनाना। नोबल क्या होता है, नोबल होता है एक महान व्यक्ति, नोबल है वो तो एक अच्छा इंसान है, महान है वो। और नोबिलिटेट करना किसी को महान बनाना। वर्ब का बेसिक मीनिंग क्या होता है, कोई एक्ट हो रहा है, कोई कार्य हो रहा है तो उसको वर्ब कहते हैं। तो नोबिलिटेट करना उसको महान बनाना, तो इसकी वर्ब फॉर्म नोबिलिटेट होगी, जो कि ऑप्शन में कहीं पर नहीं है, ठीक है। अगर इसका आप नाउन फॉर्म कहते हैं तो नोबलनेस होता, ठीक है। तो बता दिया मैंने एडजेक्टिव और नाउन आपको पहचानना हो तो क्या करना है आपको, आप इसको अपनी नोटबुक में नोट कर सकते हैं, और जब भी क्वेश्चन आए तो आप ट्राई करके देख सकते हैं, बिल्कुल एग्जैक्ट फिट होगा। मैंने इसी तरीके से करा था इसको। नेक्स्ट देख सकते हैं, प्रीपोजिशन लगाना है आपको अप्रोप्रिएट यहाँ पे। The teacher has no control dash the students, the teacher has no control dash the students. तो आप मैं होप आई होप आप लोगों ने कर लिया होगा इसका आंसर। तो देखिए इसका आंसर होगा ओवर, बी ऑप्शन यहाँ पे कंटेक्ट हो जाएगा। No control over the students, over मतलब उनके ऊपर कोई भी कंट्रोल नहीं है। कंट्रोल के साथ फिक्स प्रपोजिशन के रूप में भी यूज होता है ओवर, और एक बेसिक प्रपोजिशन के अनुसार चलेंगे तो भी ओवर यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। अगर मैं कहूँ has no control on the student, on किस लिए यूज होता है, जब कोई चीज किसी सरफेस पर रखी हो और उसके पर टच कर रही हो तो ऑन यूज होता है। जैसे book is on the table, book table के ऊपर है और टेबल को टच कर रही है तो ऑन आया, तो बिल्कुल सही आएगा, book is on the table. तो किसी चीज के ऊपर तो कंट्रोल ऑन, जब कोई चीज टच में हो तो टच में तो यहाँ पे कुछ है नहीं तो ऑन नहीं हो सकता था। विद, विद हम लगाते हैं किसी के साथ कोई इंसान हो तो विद आ सकता है, या फिर विद का इस्तेमाल होता है जब किसी टूल की मदद से हम कोई कार्य करते हैं। जैसे the farmer plough the field with tractor, tractor की मदद से उसने विद ट्रैक्टर या फिर विद उसका कोई भी औजार का नाम लगा दिया, विद के बाद इंस्ट्रूमेंट या टूल आता है जिससे कोई कार्य पूरा हुआ है, ठीक है, तो विद इस सेंस में होता है। और एट तो आपको पता होगा जब कोई बड़े शहर की बात कर रहा होता हूँ उसके साथ जो छोटा शहर आता है उसके लगाता हूँ एक तो मैं, जैसे I live at at Rohini, Rohini एक छोटा प्लेस हो गया, इसके बाद क्या लगाऊंगा इन दिल्ली, इन दिल्ली मतलब दिल्ली एक बड़ा प्लेस हो गया, और एट रोहिणी छोटे प्लेस को बताने के लिए एट लगाया मैंने यहाँ पे। और दूसरा एट का उपयोग होता है जब हम किसी पर्टिकुलर प्लेस की बात करें, जैसे एट रेलवे स्टेशन, ठीक है, एक एक जगह पर हूँ मैं, एक स्टैटिक पोजीशन मैंने अपनी बता दी, या फिर मैं एग्जैक्ट हवर, जैसे at three P M, at two A M, तो टाइम के साथ भी एट का उपयोग होता है। तो ओवर यहाँ पे करेक्ट, सॉरी ओवर यहाँ पे करेक्ट यूसेज होगा, ओवर होगा control over the students, the teacher, जो टीचर का बच्चों के ऊपर पूरा कंट्रोल है, no control, sorry no control, बच्चों के ऊपर कंट्रोल नहीं है, तो ओवर यहाँ पे करेक्ट प्रोपोर्शन होनी चाहिए थी यूज। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन Jumbled Sentence है, तो आपको इसे करेक्ट ऑर्डर में लगाना है। तो Jumbled Sentence के ऊपर मैं पहले एक वीडियो ला चुका हूँ, उसमें बता चुका हूँ आपको कि कैसे आपको इस क्वेश्चंस को, इन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है अच्छे से। तो देखिए पहले आपको क्या चेक करना होता है, ऑप्शंस में चेक करना होता है। अगर किसी एक वर्ड जैसे सी से ज़्यादा बार स्टार्ट होता ऑप्शन तो मैं सी को पहले चेक करता, लेकिन यहाँ पर सभी ऑप्शन बराबर बार आ रहे हैं। देखिए सी से स्टार्ट हो रहा है, बी से स्टार्ट हो रहा है, डी से, ए से, तो सारे ऑप्शन ट्राई करने पड़ेंगे मुझे। अगर मैं देखिए ए ऑप्शन देखता हूँ, it is still true today, वो बात अब भी सच है, तो कोई बात इसने सेंटेंस में बोली थी वो अब भी सच है, ये बताना चाह रहा है ये ये तो आप मीनिंग लगा सकते हैं इसका, वो बात अब भी सच है तो कोई बात बोल चुका है पहले, ये मीनिंग चल रहा है, तो ये बीच में आएगा कहीं पर, स्टार्ट में तो आ नहीं सकता, तो स्टार्ट से हट गया ये ऑप्शन, तो फोर्थ ऑप्शन यहाँ से एलिमिनेट कर दिया मैंने। अब सेकंड देखूँ तो no one pays heed to a poor man's word, तो कोई भी पुअर मैन, गरीब आदमी की बातों पर ध्यान नहीं देता, हीड मतलब ध्यान देना, ध्यान नहीं देता, तो ये यहाँ से स्टार्ट हो सकता है। नो वन एक सब्जेक्ट भी है तो यहाँ से स्टार्ट हो सकता है, तो बी ऑप्शन से स्टार्ट होता है, यहाँ से ट्राई करेंगे अभी हम। सी देखिए, सी में money makes the mare go is a famous saying, money makes the mare go ये एक ईडियम है, इज अ फेमस सेइंग, ये एक फेमस सेइंग है, ये बता रहा है। तो ये मनी एक आपका सब्जेक्ट भी है, तो सी से भी स्टार्ट हो सकता है सेंटेंस, तो बी और सी ऑप्शन से स्टार्ट हो सकता है, इनको हम चेक करेंगे आगे। देखिए लास्ट लास्ट ऑप्शन आपका whereas a rich man, तो वेयर एज आप पढ़ेंगे तो आपको याद आ जाएगा ये कंजक्शन है, वेयर एज, और जो सेंटेंस स्टार्ट होता है वो नाउन से या स्टार्ट होगा या फिर किसी प्रोनाउन से स्टार्ट होगा, बट कंजक्शन से तो स्टार्ट नहीं होगा, कंजक्शन बीच में कहीं यूज होता है। तो डी ऑप्शन यहाँ से हमारा कट गया। तो थर्ड फोर्थ ऑप्शन हमने एलिमिनेट कर दिया, हमारे दो ऑप्शन बचे हैं तो सेकंड। तो फर्स्ट ऑप्शन के अकॉर्डिंग मैं अगर सेंटेंस अरेंजमेंट करने की कोशिश करूँ तो देखते हैं क्या बनेगा। Money makes the mare go, ये एक ईडियम है, इज अ फेमस सेइंग, ये एक फेमस कहावत है, ये बताना चाह रहा है। इट इज स्टिल टुडे, ये अब भी सच है, तो बिल्कुल सी ए एक करेक्ट पेयर बना रहे हैं। इसके बाद देखते हैं no one pays heed to a poor man word, कोई भी गरीब आदमी की बातों पर ध्यान नहीं देता। Whereas a rich man, जबकि अमीर आदमी की बात सब लोग बहुत ज़्यादा इज्जत से सुनते हैं। तो सी ए बी डी बिल्कुल एक करेक्ट सेंटेंस बना रहे हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही, ठीक है। तो यहाँ पे सी फर्स्ट ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा। तो यहाँ पे पहले एक कहावत थी, इज अ फेमस सेइंग है ये, जो कि अभी भी सच है। उसके बाद बताया कि कोई भी पुअर मैन की बातों पर ध्यान नहीं देता, जबकि रिच मैन की बात को सब लोग रिस्पेक्ट के साथ सुनते हैं। तो सी ए बी डी ऑप्शन होगा यहाँ पे आपका। आपने जब दो ऑप्शन एलिमिनेट कर लिए तो आप सिंपल पुट करके भी चेक कर सकते थे। अगर हम लास्ट ऑप्शन देखें, उसको अगर आप चेक करते तो क्या दिक्कत आती है, बी ए डी सी है आपका। तो बी ऑप्शन में दिया no one pays heed to a poor man words it is still true today, तो कोई भी गरीब आदमी की बातों पर ध्यान नहीं देता, ये अब भी सच है। तो किसी बात के बारे में बात हो रही थी, तो यहाँ पे सिंपल जो सी के साथ ए ऑप्शन करेक्ट फिट बैठ रहा था, लेकिन बी के साथ ए ऑप्शन करेक्ट नहीं बैठ रहा। जैसे अगर आप बी और डी को एक साथ लगा के देखेंगे, कोई भी गरीब आदमी की बातों पर ध्यान नहीं देता, जबकि रिच आदमी की बातों पर सब लोग बहुत ज़्यादा ध्यान देते हैं। तो ये दोनों भी एक करेक्ट पेयर बना रहे हैं बी डी। तो हमें पेयर्स को पकड़ के चलना है, तो बी डी अगर करेक्ट पेयर बना रहे हैं तो ये हमेशा एक साथ यूज होने चाहिए। अगर आप एक पेयर ही बना लेते हैं तो भी उससे आप चेक कर सकते हैं। जैसे बी डी खाली ए ऑप्शन में दिया तो वही करेक्ट होगा, जबकि बी डी के बीच में एक ए आ गया यहाँ पे सेकंड ऑप्शन में, तो अपने आप ये कैंसिल हो गया सेकंड ऑप्शन। थर्ड में देखिए बी डी अलग अलग है, यहाँ पे कैंसिल हो गया, और फोर्थ में भी बी डी एक साथ नहीं थे, डी पहले दिया बी बाद में दिया, तो यहाँ से भी करेक्ट कैंसिल हो गया, जबकि बी डी एक साथ में जुड़कर एक मीनिंगफुल सेंटेंस की फॉर्मेशन कर रहे थे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवंथ। यहाँ पे आपको अप्रोप्रिएट वर्ड फिल करना है, फिलअप का क्वेश्चन है। एक बार आप पढ़ के ट्राई करें क्या ऑप्शन का क्या आंसर होगा इस क्वेश्चन का। तो देखिए क्वेश्चन क्या है, fortunately the giggles from the Thai ladies and the laughs and dash laughs from the lads who were nearby painted a different picture, who were nearby painted different picture. ठीक है, the giggles from the Thai ladies, अगर इसका मैं अगर मीनिंग फाइंड करने की कोशिश करूँ तो giggles from the Thai ladies, तो गिगल मतलब हंसने का तरीका, तो हंसना फ्रॉम द थाई लेडीज मतलब आवाज होती है, हंसने की आवाज आना, giggles from the Thai ladies and the dash laughs from the lads, तो डैश लाफ्स, तो यहाँ पे अगर हंसने की आवाज की बात करिए तो यहाँ पे भी एक टाइप की लाफ की बात कर रहा है, and dash type of laughs from the lads मतलब एक तरीके की हंसी, तो लाफ के साथ कौन सा वर्ड फिट हो सकता है ये चेक करते हैं हम, ऑप्शन फिट करके एक बार चेक करते हैं। तो सैंग फ्रॉइड जो वर्ड होता है इसका मीनिंग क्या होता है, देखिए इसको याद करते हैं आप, सैंग, सैंग मतलब क्या होता है सिंग करना, गाना गाना। गाना हम कब गाते हैं, हम कूल होते हैं, कूल हूँ मैं, काम हूँ, टेम्पर अपना मेंटेन कर रखा है मैंने, कामनेस दिमाग में है, तो मैं सैंग फ्रॉइड मीनिंग हो गया उसका। तो सैंग फ्रॉइड का मीनिंग तो लाफ के साथ कुछ नहीं करेगा, तो यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन तो नहीं होगा। बिग ऑयल, बिग ऑयल मतलब किसी को डिसीव करना, धोखा देना, और अट्रैक्ट करना भी इसका मीनिंग होता है। मतलब अट्रैक्ट किस सेंस में कर रहा हूँ मैं, धोखा देने के लिए अट्रैक्ट कर रहा हूँ, तो बिग ऑयल का मीनिंग ये होता है। तो बिग ऑयल का लाफ के साथ कुछ यूज नहीं हो सकता। थर्ड ऑप्शन जब आप फिट करेंगे तो एक करेक्ट सेंस बना देगा पूरा सेंटेंस। जैसे the giggles from the Thai ladies, तो हंसने की आवाज़, थाई लेडीज कैसे हंस रही हैं, गिगल कर रही हैं। And boisterous laughs from the lads, lads मतलब लड़के, लड़के कैसे बॉयस्ट्रस लाफ कर रहे हैं। बॉयस्ट्रस मतलब एनर्जेटिक, बहुत ज़्यादा हो हल्ला करना, बॉयस्ट्रस कहते हैं जो बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक होता है उसे कहते हैं बॉयस्ट्रस। तो बॉयस्ट्रस लाफ, बहुत ज़्यादा जो हंसी, बहुत ज़्यादा हंस रहे हैं, मतलब हो हल्ला हो रहा है, बहुत ज़्यादा नॉइजी लाफ कह सकते हैं। बॉयस्ट्रस का सिनोनिम होता है noisy. And noisy laughs from the lads, तो थाई लेडीज गिगल कर रही हैं, धीमे हंसना कह सकते हैं गिगल को। And boisterous laughs from the lads who were nearby painted different house, different picture. अगर आप सोचे पूरे सेंटेंस एक मीनिंगफुल बना रहा होगा यहाँ पे मीनिंग, तो मीनिंगफुल नहीं बन रहा है पूरे सेंटेंस का, क्योंकि fortunately the giggles from the Thai ladies, मतलब किस्मत से the giggles from the Thai ladies, Thai ladies धीमे धीमे हंस रही थी, and the boisterous laughs from the lads who were nearby, तो लेट्स बॉयस्ट्रस एंड मतलब बहुत ज़्यादा नॉइजली लाफ कर रहे थे, वू वर जो कि नियर बाय एक पिक्चर को पेंट कर रहे थे। तो पूरे सेंटेंस का एक पर्टिकुलर मीनिंग तो नहीं आ रहा है, लेकिन यहाँ से आप giggles from the Thai ladies and dash laughs from the lads, इससे आप मीनिंग अटेम्प्ट कर सकते थे क्वेश्चन को, और ऑप्शन के जरिए भी कर सकते थे। ऑप्शन पुट करके आप चेक कर लें कि एक मीनिंगफुल ऑर्डर बन पा रहा है, मीनिंगफुल सेंटेंस बन पा रहा है, नहीं बन पा रहा है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, थोड़ा डिफिकल्ट क्वेश्चन था, बॉयस्ट्रस इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट है आपका डायरेक्ट इनडायरेक्ट बताना है आपको। तो ये क्वेश्चन ईजी होते हैं, आप तो कर लेंगे। देखिए, the gardener said to the children please don't pluck the flower. तो यहाँ पे please don't pluck the flower, तो प्लीज वाले वर्ड है, इंटर इंपेरेटिव सेंटेंस है ये। तो यहाँ पे देखिए टोल्ड में तो चेंज होगा नहीं, ठीक है, सेट टू को सिंपल टोल्ड में करेंगे नहीं, प्लीज है तो रिक्वेस्ट तो आना चाहिए, सेट टू की जगह रिक्वेस्ट आएगा, तो सेट टू की जगह रिक्वेस्ट आप देख सकते हैं थर्ड ऑप्शन में सिर्फ। यहाँ पे इज रिक्वेस्टिंग है, तो इज रिक्वेस्टिंग में चेंज होता ही नहीं है, वर्ब की सेकंड फॉर्म में चेंज होता है अंदर, तो तो रिक्वेस्टेड ही आएगा। तो थर्ड ऑप्शन यहाँ से आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा। आप ऐसे देख सकते थे इसको सिंपल, क्योंकि प्लीज डोंट है, don't pluck the sentence, do not plus verb की फर्स्ट फॉर्म या नॉट प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म वाले सेंटेंस जो होते हैं ये इंपेरेटिव सेंटेंस कैटेगरी में आते हैं, और प्लीज यूज यूज हुआ है इसके साथ, तो प्लीज यूज हुआ है तो मतलब हमें रिक्वेस्ट वर्ड का यूज करना था। तो थर्ड ऑप्शन पढ़ेंगे तो gardener requested the children not to pluck the flower.
बिल्कुल करेक्ट बना है। यहाँ पे नॉट के बाद सिंपल टू यूज करके वर्ब टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आया और आंसर आ गया आपका। आप सिंपल डायरेक्ट इनडायरेक्ट जो बुक है उसमें से रूल्स पढ़ लें और बस क्वेश्चन लगाते रहें। क्वेश्चन के आप जितने सेट लगा रहे हैं डेली, मतलब जब भी आप सेट लगाते हैं तो उसमें प्रैक्टिस हो ही जाएगी डायरेक्ट इनडायरेक्ट की और एक्टिव पैसिव की, तो उससे बहुत है, काफ़ी है, क्योंकि ज़्यादा लेवल का क्वेश्चन नहीं आता, ईजी क्वेश्चन ही आता है एग्जाम में। नंबर थर्टीन आपका, आपको फाइंड करना है मोस्ट अप्रोप्रिएट एंटोनिम। तो प्रीशियस वर्ड का अपोजिट वर्ड बताना है आपको। तो प्रीशियस का मीनिंग आपको बताओ, प्रीशियस मतलब कोई चीज़ जो चीज़ हमारे लिए वैल्यूएबल होती है। फर्स्ट ऑप्शन इसका सिनोनिम आपको दिख रहा होगा, वैल्यूएबल है, प्रीशियस है, मतलब उसकी वैल्यू है, वो सिग्निफिकेंट इंपॉर्टेंस की चीज़ है, इंपॉर्टेंट चीज़ को प्रिसाइज कह सकते हैं हम। तो वैल्यूएबल इसका सिनोनिम है, तो ये तो हट गया अपने आप। समचुअस का मतलब होता है वेल्थी, याद कर सकते हैं आप इसको। देखिए सम लिखा हुआ है इसमें, सम मतलब जोड़ना, टोटल, और टोटल क्या होता है, अगर मैं बोलूँ टोटल, टोटल मतलब मतलब ढेर सारा है, तो मैं वेल्थी इस सेंस में याद कर सकता हूँ। वेल्थी अगर मैं बोलूँगा तो समचुअस का मीनिंग होगा। नेक्स्ट है वर्थलेस, जिसकी कोई वैल्यू नहीं है, ठीक है। प्रीशियस मतलब जिसकी कुछ वैल्यू है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और वर्थलेस जिसकी कोई वैल्यू नहीं है, तो एक दूसरे के अपोजिट वर्ड है। तो थर्ड ऑप्शन यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो गया वर्थलेस। अगर इनएस्टिमेबल की बात करें तो इनएस्टिमेबल जिसकी एस्टिमेशन नहीं की जा सकती, जिसका मैं मूल्य फाइंड ही नहीं कर सकता, ठीक है, मतलब वो इतनी ज़्यादा कीमती है, इस सेंस में हो रहा है ये। इनएस्टिमेबल जिसकी वैल्यू मैं फाइंड नहीं कर सकता, बहुत ज़्यादा कीमती है। तो प्रीशियस का एक तरीके से देख सकते हैं, सिमिलर प्रीशियस जैसे मीनिंग आ रहा है इसका, तो ये भी इसका एंटोनिम इसका सिंपल थर्ड ऑप्शन आपका वर्थलेस यहाँ पे आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है आपका select the correct passive form of the given sentence. अब पैसिव फॉर्म बताना है इसका, आप करके देखेंगे बारे से। The principal gave him a reward, तो द प्रिंसिपल तो यहाँ पे हो गया सब्जेक्ट, ठीक है। तो पहले सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट निकाल लें जब भी वाले क्वेश्चन करें एक्टिव पैसिव के, और आ रिवॉर्ड हो गया ऑब्जेक्ट, तो आ रिवॉर्ड अब स्टार्ट में आ जाएगा आ रिवॉर्ड। अब गेव क्या था, वर्ब की सेकंड फॉर्म मतलब पास्ट इंडेफिनिट, वो किस में चेंज होगा जाके, वो चेंज होगा आपका पास्ट कंटिन्यूस में, और साथ में वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी, ठीक है। पास्ट कंटिन्यूस में क्या होता है, वाज वर्ब का यूज, आर रिवॉर्ड क्या है, सिंगुलर सब्जेक्ट है, तो आर रिवॉर्ड के साथ वाज यूज होगा, तो आर रिवॉर्ड वाज, तो फोर्थ ऑप्शन में आर रिवॉर्ड वाज दिख रहा है। उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म गिवन यूज हुआ है, given to him by the principal, बिल्कुल करेक्ट है। आप सिंपल ऑब्जेक्ट देखिए, सब जगह ऑब्जेक्ट है, सब जगह ऑब्जेक्ट सही जगह पे है, ये देख लिया। उसके बाद वर्ब की सेकंड फॉर्म है, अब इसको चेंज करूँगा किसमें, वर्ब की थर्ड सॉरी वर्ब की सेकंड फॉर्म में इसको चेंज करूंगा मैं पास्ट कंटिन्यूस में। तो वाज वर्ब किस किस ऑप्शन में ये चेक करना है, तो first option, fourth option, second third हमने यहाँ से काट दिए। तो अब आर रिवॉर्ड क्या है, सिंगुलर है, उसके बाद क्या आना वाज आना चाहिए था, तो फोर्थ ऑप्शन यहाँ से सिंपल आपका आ गया। तो आपको इसी तरीके से देखना है, जो भी वर्ब में चेंज हो रहे हैं उनको सब ऑप्शन में चेक करना है और एलिमिनेट करते हुए चलना है और सिंपल आंसर पे पहुंच जाएंगे आप। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो ये लास्ट क्वेश्चन है आज का। आई होप आप लोगों ने इसको कर लिया होगा सॉल्व। अब मैं बताता हूँ इसका क्या आंसर होगा। तो जो लास्ट के जो पांच क्वेश्चन होते हैं वो आपको पता है पैसेज के होते हैं। तो पैसेज के क्वेश्चन में अगर मैं करवाऊंगा तो बहुत लंबी वीडियो बन जाएगी। तो पैसेज के क्वेश्चन अगर आप करना चाहते हैं अटैम्प्ट तो आपको दिख रहा होगा, ये मेरे Telegram channel का नाम है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी मिल जाएगा Telegram channel का, उसको ज्वाइन कर लीजिए, उसमें मैं क्वेश्चन प्रोवाइड करा दूंगा। बाकी भी इंपॉर्टेंट चीज़ें वहाँ पे आती रहती हैं, तो उसको ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पर आपको क्वेश्चन मिल जाएंगे पैसेज के। तो इस क्वेश्चन को देखिए, Rahul was expelled from his class because he did not submit his tuition fees. तो अगर हिंदी मीनिंग समझने की कोशिश करें इसका होगा, राहुल को उसी क्लास से निकाल दिया गया, एक्सपेल मतलब बाहर भगाना, तो निकाल दिया गया क्योंकि उसने ट्यूशन की फीस नहीं दी थी। तो ये सिंपल ग्रामर के रूल पे बेस है क्वेश्चन है। उसे ट्यूशन से कब निकाला जाएगा, देखिए दो एक्शंस हो रहे हैं यहाँ पे और एक के बाद दूसरा हो रहा है। तो उसने ट्यूशन की फीस नहीं दी, उसके बाद उसे निकाल दिया गया। तो जो ये जो कार्य था ये वाला, he did not submit tuition fees, ये पहले हुआ क्योंकि मैंने पहले ट्यूशन की फीस नहीं दी, उसके बाद ही तो मुझे निकाला जाएगा। तो ये पहले हुआ और उसके बाद हुआ राहुल को बाहर निकालने वाला कार्य। तो जो did not submitted tuition fees है इसकी जगह होना चाहिए था he had not submitted tuition fees, क्योंकि ये प्रेजेंट, ये पास्ट कंटिन्यूअस में वाज यूज हुआ बिल्कुल सही है, लेकिन उससे पहले कोई कार्य होता। अगर पास्ट से भी हम पास्ट में जाते हैं, पास्ट का कोई सेंटेंस होता है तो वर्ब की सेकंड फॉर्म यूज करते हैं, हमें पता है ना, पास्ट इंडेफिनिट के अंदर आता है। लेकिन पास्ट के अंदर भी हम जब और ज़्यादा पास्ट में जाएंगे, मोर पास्ट हो, पास्ट के अंदर भी और ज़्यादा पास्ट में चले जाए जब हम, तब हम यूज़ करते हैं अपना कौन सा टेंस, पास्ट परफेक्ट का। ठीक है, याद रखिएगा जब भी पास्ट से पास्ट की बात करते हुए और ज़्यादा पास्ट में जाएं आप तो पास्ट परफेक्ट का यूज़ करें। तो बाहर कब निकाला गया, जब उसने ट्यूशन की फीस नहीं दी। तो ये काम हुआ था पहले से ही पास्ट में, और उससे भी ज़्यादा पास्ट, मोर पास्ट में क्या काम हुआ, उसने ट्यूशन फीस नहीं दी थी। तो यहाँ पे डिड नॉट की जगह यूज होना चाहिए था had not submitted his tuition fees. ठीक है, हैड नॉट के बाद आपकी थर्ड फॉर्म भी आ रही है सबमिटेड, तो बिल्कुल राइट हो जाएगा हैड नॉट यहाँ पे यूज। तो थर्ड ऑप्शन जो है उसमें एरर है। तो आई होप आपको अच्छे समझ में आ गया होगा। तो सारे क्वेश्चन मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की आपको अच्छे समझ में आए और आपको कॉन्सेप्ट समझ में आया कि क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट क्या होता है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर कर दीजिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आप नए हैं चैनल पे तो। तो अगर आपका कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं सभी कमेंट्स का जवाब देने की पूरी कोशिश करता हूँ, या फिर आप मुझे Instagram पर मैसेज कर सकते हैं, वहाँ पर आपको आपका जवाब हंड्रेड परसेंट मिल जाएगा।